हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Tapti Study Classes चैनल पे। तो आज मैं आपको कक्षा 11वीं विषय गणित का पूरा संपूर्ण हल बताने वाली हूँ। यानी कि यहाँ पर आपका प्रश्न बैंक में जितने भी यूनिट्स के क्वेश्चन आए, सारे यूनिट का हम ए टू जेड पूरा फुल सॉल्यूशन देखेंगे। तो आपको वीडियो को पूरा देखना है। तो आपके मैथ्स के जितने भी चैप्टर है, चैप्टर वन से लेकर चैप्टर सिक्सटीन तक पूरे जितने भी आपके हैं चैप्टर्स, ये सब सॉल्यूशन हम इसी वीडियो में देख लेंगे। यानी कि वस्तुनिष्ठ से लेकर दो अंक, तीन अंक और चार अंक, सारे जितने प्रश्न आपको पूछे गए तीन और चार अंक वाले सारे प्रश्नों के उत्तर मैं आपको इसी वीडियो में दे दूंगी, जो कि एक सौ छियालीस पेज की पीडीएफ है। तो ये पीडीएफ भी आपको बहुत जल्द टेलीग्राम पे मिल जाएंगी, पूरी एक सौ छियालीस पेज की पीडीएफ। तो इसलिए सबसे पहले आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, ताकि पीडीएफ जब भी मैं शेयर करूँ तो आपको फटाफट मिल जाए। इसके पहले मैंने बहुत से विषयों की सॉल्यूशंस की पीडीएफ शेयर की हुई है, यदि आपने अभी तक नहीं ली है और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करा तो सबसे पहले टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। इससे आप क्या होंगे, आपको ये पीडीएफ पूरे विषयों की मिल जाएगी। तो वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर जो अध्याय पाँच है ये भी पूरा दिया गया है, तो यदि आपने अध्याय एक और दो नोट नहीं करा तो वो भी नोट कर सकते हैं, जैसे ही मैं आपको पीडीएफ दे दूंगी। तो यहाँ से सबसे पहले हम देख लेते हैं अध्याय पाँच से आपको इस प्रकार से, जो कि सम्मिश्र संख्या और द्विघात समीकरण, यहाँ से आपको पूरे दिए गए। यहाँ से जो प्रश्न है वो चार अंक का ज़्यादा बनने के चांसेस है। यहाँ से आपको देखिए जो क्वेश्चन है ये सबसे ज़्यादा चार अंक के दो क्वेश्चन पूछे गए, मतलब मैक्सिमम चांसेस आपको नंबर चाहिए तो वस्तुनिष्ठ तो आपको आएंगे ही, लेकिन जो चार अंक के प्रश्न है वो ज़्यादा आएंगे। तो ये देखिए इस प्रकार से आपको क्वेश्चन है, सारे आंसर इसमें मिल जाएंगे, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना। तो ये मैथ्स मैथमेटिक्स की पूरी सॉल्व पीडीएफ आपको बहुत जल्द टेलीग्राम पे मिलना है, इसलिए सबसे पहले टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। यहाँ पे सॉल्यूशन देख सकते हैं आप इस प्रकार से दिए गए, जैसे कि यहाँ पर जो इसका सेकंड आंसर हो जाएगा, यहाँ पर इसका थर्ड नंबर का आंसर हो जाएगा। बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की, तो यहाँ पर भी इसका आंसर इसी प्रकार से हो जाएगा। यहाँ पर आपको आंसर सारे नोट कर लेना है। उसके बाद में चौथे क्वेश्चन है तो प्लस माइनस आई इसका सही आंसर होगा, यानी कि जो कि है तीसरे नंबर का। उसके बाद में यहाँ पर जो माइनस आई का गुणन प्रतिलोम है, ये पहले नंबर का इसका सही आंसर हो जाएगा आयोटा, यानी कि आई। यहाँ पर माइनस आई का जो गुणन प्रतिलोम होता है। उसके बाद आई की पावर फोर्टी फोर है, इसका मान यहाँ पर आपको दिया गया है, तो यहाँ पर इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, दूसरे नंबर का प्लस वन, यानी कि वन उत्तर हो जाएगा। इसी प्रकार से रिक्त स्थानों की पूर्ति में पहला अंडर रूट ए भी आ जाएगा, सेकंड टू आ जाएगा, उसके बाद में minus two plus three I आ जाएगा। और साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि प्रश्न बैंक के सभी विषयों के सॉल्यूशन आपको यहाँ पर मिल रहे हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप को वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, क्योंकि पूरे यहाँ पर आपको सॉल्यूशन मिलने वाला है। यहाँ पर आई मान हो जाएगा पाँचवें का, छठवें का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा माइनस फोर बाय थ्री। अब एक वाक्य में उत्तर दीजिए, उसकी ओर बढ़ लेते हैं। तो पहला प्रश्न यहाँ पर आपको जो पूछा है वन प्लस आई, इसको सॉल्यूशन बहुत सरल तरीके से करना है, मल्टीप्लाई कर देंगे और सर्वसमिका लगा देंगे तो आपका आंसर इस प्रकार से निकल जाएगा। बस आपको जो वन प्लस आई है उसमें पहले मल्टीप्लाई कर देंगे टू का और उसमें बाद में कर देंगे माइनस आयोटा का, तो ये आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, थ्री प्लस आई हो जाएगा।
उसके बाद यहाँ पे एक्स प्लस आई वाई के रूप में लिखने के लिए कहा गया one upon two plus three i को। तो इस प्रकार से आपको सॉल्व कर लेना है। तीसरा क्वेश्चन है यहाँ पर आपको ए प्लस आई बी का मान ज्ञात करना, तो इसको भी सम्मिश्र संख्या वाले पूरे पार्ट में ये क्वेश्चन बनते हैं, तो इसको इस प्रकार से सॉल्व कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आगे है आपका जो चौथा नंबर क्वेश्चन है, आई की पावर माइनस थर्टी फाइव का मान क्या होता है, ये आपको पूछा है। तो यहाँ पर जो होता है आई यहाँ पर विषम पदों में है, तो यहाँ पर माइनस, ये उत्तर क्या हो जाएगा आपका आई आयोटा। उसके बाद में यहाँ पर आपको पूछा गया है एक्स स्क्वायर का समीकरण का हल, तो प्लस माइनस आयोटा में आएगा, तो ये सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर प्लस वन है तो इज इक्वल टू जीरो, तो यहाँ पर x square is equal to कितना आ जाएगा, यहाँ पर आप जब पक्षांतर कर लोगे तो यहाँ पर वन आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर आपको अंडर रूट लगाना पड़ेगा, और वन जो हमारा कैसा हो जाएगा, अंडर रूट से बाहर करेंगे तो प्लस माइनस में आयोटा आ जाएगा, क्योंकि माइनस वन में आ रहा है, हम पक्षांतर करेंगे तो जो माइनस वन बचेगा उसमें अंडर रूट लगाएंगे तो हम इसको आयोटा कर लेंगे माइनस को बैलेंस करने के लिए। उसके बाद ए प्लस आई बी का योगात्मक प्रतिलोम, तो यहाँ पर चिन्ह परिवर्तित हो जाएंगे, ए माइनस आई बी हो जाएगा। उसके बाद बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में यहाँ पे जेड वन का मान दिया है और जेड टू का मान, तो Z one plus Z two का मान क्या होगा, तो इसका आंसर इस प्रकार से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठवें की ओर बढ़ रहे हैं, यहाँ पर माइनस थ्री आई का वास्तविक भाग क्या होगा, तो जीरो होगा इसका सही आंसर। उसके बाद में यहाँ पर आपको मापांक और कोणांक पूछा गया, तो इसके लिए आपको जो तीन और चार अंक वाले प्रश्न है इसके लिए आपको सॉल्यूशन करना है, तो पूरा सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा, यहाँ पर इस प्रकार से कर लेना है। तो यहाँ पे इस प्रकार से आपको दिया गया है आर कॉस थीटा सबसे पहले हम मानेंगे इसको equation number one, r sine theta को जो इक्वेशन नंबर सेकंड। अब इक्वेशन फर्स्ट और by equation first and second हम कर लेते हैं एडिंग पद को यहाँ पर, तो इस प्रकार से निकलती है। तो दोनों वैल्यू को जब आप मान निकालोगे तो इस प्रकार से आपका मान आ जाएगा। बाद में हम क्या निकालेंगे, मापांक और कोणांक को भी ज्ञात कर लेंगे, तो ये इस प्रकार से हो जाएगा। आपको साइन थीटा की यहाँ पर वैल्यू निकाल लेना, ये हो जाएगी आपकी। उसके बाद में यहाँ पर जो मापांक कोणांक है पूरी आपको निकालना है। जो नेक्स्ट यहाँ पर समीकरण को हल करने के लिए दिया गया है, समीकरण six z square minus seventeen i z minus twelve is equal to zero, इसको हल करना। तो इसको हल करने के लिए आपको ए बी सी तीनों के मान चाहिए, क्योंकि सूत्र विधि यहाँ पर आप लगा रहे हैं b minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, ये फॉर्मूला होता है सूत्र विधि। तो यहाँ से मान रख दीजिए, बस कुछ नहीं करना आपको, मान रख देना है। आयोटा का आपने जैसे ही मान रख दिया तो ये पूरा इक्वेशन आपका सॉल्व हो जाएगा। इसको इसी प्रकार से आपको सॉल्व कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आगे बढ़ लेते हैं, जो क्वेश्चन नंबर थ्री है उसको देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री भी इसी प्रकार से दिया गया, तो यहाँ पर पूरे यूनिट्स वाइज हम देखने वाले हैं। तो चूंकि वीडियो बहुत लंबा होने वाला है, यदि हम इसको सॉल्यूशन वन बाय वन करके पूरा इसको समझते हुए चलते हैं तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर करें, क्योंकि यहाँ पर सारे सॉल्यूशंस आपको मिलने वाले हैं। साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ में भी आपको शेयर करना है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है, इसकी पीडीएफ आपको वहीं मिल जाएगी। फोर्थ क्वेश्चन भी इसी प्रकार से दिया गया, इसका भी सॉल्यूशन आपको देख लेना है, यहाँ पर दिए गए। तो ये सारे सॉल्यूशंस को आपको नोट करते हुए चलना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सारे क्वेश्चन, इनमें से हर बार पूछे जाते हैं मैक्सिमम टाइम। आप जब पिछले सालों के पेपर को उठा के देखोगे तो आपको ऐसे ही क्वेश्चन उनमें नजर आएंगे।
तो ये सारे सॉल्यूशंस आपको नोट करना है। पूरी 146 पेज की पीडीएफ पे बहुत सारे इसमें क्वेश्चंस के सॉल्यूशन आपको दिए गए हैं। इनको अच्छे से नोट करना है, बहुत अच्छे से आपको संयुग्म में ज्ञात कीजिए, जिनको सबको आप सॉल्व करके भी देख सकते हैं। एक संयुग्म में ज्ञात कीजिए जैसे क्वेश्चन है तो, तो बहुत सरल है, इसको आसान तरीके से करना होता है। आ, कुछ नहीं इसमें बस जो आपका हर का परिमेयकरण रहता है वो करना होता है और बाकी आपका जो सॉल्यूशन है वो ऑटोमेटिकली आ जाता है, क्योंकि यहाँ पर बस आपको जो कोष्टक है उसको खोल के बाद आप यहाँ पे हल कर सकते हो। इसके बाद में जो गुणन प्रतिलोम इसको भी बहुत यहाँ पर जो मैंने आपको बताया ये भी सेम क्वेश्चन है, ऐसे ही करना है आपको और यहाँ पर बस माइनस प्लस करना है और गुणा करना है, मतलब मल्टीप्लीकेशन कर लेंगे तो आंसर आ जाएगा। एट नंबर के क्वेश्चन में बढ़ते हैं। एट नंबर के क्वेश्चन में यहाँ पर आपको A plus I B upon C plus I D है और एक्स माइनस आई वाई है और X square plus Y square भी दिया, दोनों की वैल्यू दी गई है। तो एक को इक्वेशन नंबर वन दे देते हैं जो एक्स यहाँ पर हम मान लेते हैं, आ, क्योंकि हम जानते हैं क्या होता है इसका मान यहाँ पर आपको दिया गया तो हम एक्स प्लस आई वाई के पदों में इसका निकालेंगे। तो हमने पहले ये जो इक्वेशन दी है इसको हम इस प्रकार से कर लेते हैं, क्योंकि आपको क्या दी है एक्स माइनस आई वाई की वैल्यू दी है तो उसमें प्लस है, लेकिन यदि हम एक्स प्लस के लिए निकाले तो क्या आएगा माइनस। तो बस इतना सा चेंज करा हमने, यहाँ पर जो प्लस दिख रहा है आपको इसको हमने माइनस में कन्वर्ट कर दिया और जो यहाँ पर माइनस था उसको हमने प्लस में कन्वर्ट कर दिया। तो चिन्ह से जाहिर सी बात है पूरे चिन्ह चेंज हो रहा है तो यहाँ पर वो वैल्यू चेंज हो जाएगी। उसके बाद में हमने क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट यहाँ पर बनाई थी इसी को हम जो क्वेश्चन में हमें दिया गया था इसको हमने चेंज कर दी, तो ये हमारी क्वेश्चन नई बन चुकी है। उसके आधार पर आप यहाँ पर मान निकाल सकते हो। उसके बाद में यहाँ पर आप इसको इस प्रकार से सॉल्व कर लेना है और साथ में ही जो इक्वेशन आपको दी गई उसी को आप सॉल्व कर सकते हो। ये इस प्रकार से आपको लिख लेना। बाहर हटाते हैं तो आपको पता ही होगा जब ये बाहर आता है तो इस प्रकार से संयुग्म में लेते हैं तो किस प्रकार से सॉल्व होता है, चिन्ह परिवर्तित हो जाते हैं। यहाँ पर आपको इस प्रकार से कर लेना है, इक्वेशन नंबर वन और टू का गुणा कर लेना है, तो यहाँ से हमारा जो क्वेश्चन है वो पूरा कंप्लीट हो जाता है। अगले क्वेश्चन में भी इस प्रकार से दिया गया है, पी प्लस आई क्यू बताना है, यहाँ पर आपको पूरा सॉल्व इस प्रकार से कर लेना है। समीकरण एक और दो का गुणा कर, तो इस प्रकार से ये सारे क्वेश्चन आपकी सॉल्व हो सकती है, इसको आपको सॉल्व करते रहना है। आ, उसके बाद दसवां क्वेश्चन यहाँ पर एक्स वाई के मान निकालने के लिए कहा गया है, three minus four X plus I Y, तो एक्स वाई के मान ज्ञात करना है। इसका सॉल्व देख लीजिए, इस प्रकार से करना है आपको। लेकिन यहाँ पर आपको ऐसे क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा मल्टीप्लिकेशन में बहुत बार मिस्टेक होती है, कई बार हमें याद होता है तो हम ये सोच के लिख देते, बट इसको आपको क्रॉस चेक करना बहुत ज़रूरी होता है, बहुत बार मिस्टेक्स इसमें निकलती है, तो इसको ध्यान से करना है आपको, कोई भी गलती नहीं करना है, नंबर कटने के चांसेस नहीं रखना है। ये हो गया आपका next question, question number eleven का सॉल्यूशन जो आपको पूछा गया, तो ये सॉल्यूशन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो सॉल्यूशन रहेगा वो आंसर आपका निकलेगा thirty one by forty one, दोनों ही विषम संख्याओं के रूप में इसका आंसर निकलेगा। या, लेकिन आपके ए और बी के मान डिफरेंट है, मतलब आपका जो हर है वो तो फोर्टी वन है, बट ए और बी के मान यहाँ पर डिफरेंट है, तो ये इस प्रकार से आपको करना है। बारहवें नंबर क्वेश्चन में A square plus B square is equal to one है, तो आपको कुछ प्रूव करना है, तो एल एच एस लेके चलिए, आर एच एस प्रूव हो जाएगा। ये भी सेम क्वेश्चन है, जो सम्मिश्र वाले उसमें ज़्यादातर हर का परिमेयकरण और मल्टीप्लिकेशन बहुत बार आ, आता है, तो उसको अच्छे से आपको करना है, क्योंकि कॉम्प्लेक्स और रियल नंबर्स के अनुसार इनको डिवाइड करना होता है। जैसे यदि मैं बात करूँ X plus I B I Y की, तो जो कॉम्प्लेक्स नंबर है वो अलग होता है और जो रियल नंबर है वो अलग होता है, मतलब जो आयोटा वाले फॉर्म होते हैं वो कॉम्प्लेक्स में और जो साथ ही जो रियल नंबर है मतलब एक्स में। तो यहाँ पर हम ऐसे ही बात करें टू प्लस थ्री आई या I three की बात करें तो यहाँ पर जो कॉम्प्लेक्स नंबर है वो थ्री आई हो जाएगा और रियल नंबर टू। तो बस यही यहाँ पर बताना होता है, तो इसमें वही हमें डिफरेंस बिटवीन क्लियर करना पड़ता है। इसके बाद में ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो इस प्रकार से दिया गया है तो इसको भी आपको सेम क्वेश्चन को सबसे पहले यहाँ पर आपको अंडर रूट में दिया है तो अंडर रूट को सॉल्व इस प्रकार से किया जाता है। चूंकि अंदर क्या है छः आई, तो हम इसको सिक्स आई को तोड़ लेते हैं, दो पदों में डिवाइड कर देते हैं, टू इंटू थ्री तो भी सिक्स आई आएगा। तो बस इतना सा आपको करना है। उसके बाद में यहाँ पे इसलिए हमने ऐसा करा ताकि हम क्या बना सके, एक सर्वसमिका बना सके, इसलिए हमने इसको दो पदों में डिवाइड करा। उसके बाद ये सर्वसमिका बन जाएंगे और आपका मान टू आई निकल जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन भी आपको इसी प्रकार से दिया गया, इसको भी आपको सॉल्व कर लेना है। यहाँ से आप देख सकते हैं आर एच एस आपका आई की पावर एन निकल जाएगा, पूरा आपको इस प्रकार से सॉल्व कर लेना है। इसकी पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना है, जहाँ पर मैंने यहाँ पर इसकी जल्दी पीडीएफ आपको शेयर होंगी। तो सबसे पहले वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्सों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि आपके फ्रेंड्स की भी हेल्प हो सके और साथ ही साथ आप, आपको भी अच्छे से नोट करना है। और साथ ही चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये देखिए इस प्रकार से आपको सॉल्यूशन यहाँ पर दिया गया है, पूरे पाठों के मापांक पूर्णांक सब कुछ यहाँ पर दिया गया है। तो ये आपको पूरा सॉल्व करना है। साथ ही कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, यहाँ पर आपको इस प्रकार से सॉल्व करते रहना है। अब नेक्स्ट जो चैप्टर है वो किस पर है, नेक्स्ट चैप्टर यहाँ पर आपका इस प्रकार से है क्रमचय और संचय पे। इससे तो बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं चैप्टर सेवन से, क्रमचय संचय से। तो यहाँ सरल, वैसे टॉपिक बहुत सरल, इसको आप आसानी से कर सकते हैं। अब नोट कीजिए, यहाँ से चार अंक का केवल एक प्रश्न है, बट तीन अंक का जो प्रश्न है वो भी एक है। तो यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन है कुल दस अंक के हो रहे हैं। तो यहाँ से इसलिए मैंने बोला आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चन, ज़्यादातर ऑब्जेक्टिव भी बनते हैं यहाँ से, तो वो भी तैयार करना है। पर मैक्सिमम तीन अंक और चार अंक क्वेश्चन आते हैं, मतलब तीन से चार अंक का क्वेश्चन यहाँ पे आपके लिए प्रिपेयर हो रहा है, तो इनको तैयार करना है क्योंकि दस अंक का टोटल मार्क आ रहा है। तो ऑब्जेक्टिव का सॉल्यूशन देख लेते हैं। पहले का आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, दूसरे का आंसर ए हो जाएगा बीस, यानी कि तीसरे का यहाँ पर सी नंबर का सिक्स हो जाएगा, चौथे का जो आंसर है वो ए का हो जाएगा जीरो, पांचवे का इस प्रकार से सिक्सटी यानी बी नंबर का ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ये ऑब्जेक्टिव आपको देखते रहना है। उसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन में हम बात करें तो यहाँ पर सिक्स का आंसर डी हो जाएगा फिफ्थ, सेवन्थ की बात करें तो सी यानी सिक्सटी, एट्थ की बात करें तो यहाँ पर आ जाएगा सी नंबर का आंसर वन ट्वेंटी सिक्स। इस प्रकार से सारे उत्तर आपको नोट करना। तो इसी प्रकार से आपको सारा ऑब्जेक्टिव ध्यान से नोट कर लेना अच्छे से। ये पूरी पीडीएफ एक सौ छियालीस पेज की है, इसको पूरी आपको पूरी की पूरी प्रिपेयर करना है क्योंकि हर बार इंपॉर्टेंट होते हैं, ऐसे क्वेश्चन आते हैं, बहुत बार पूछे जाते हैं। इसी प्रकार से बात करें सही विकल्प रिक्त स्थान की तो यहाँ पर फैक्टोरियल जीरो का मान वन है, एनपीआर की वैल्यू आप जानते हैं N factorial upon N minus R factorial, और यहाँ पर आर का मान तीन आ जाएगा। यहाँ पर इंदौर जो है उसके सात सौ बीस के रूप में इसको लिख सकते हैं अक्षरों को।
इतना आपको शब्द बनाए। तो फिर इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन भी बस के बारे में तो यहाँ सिक्सटी आंसर हो जाएगा और एन पी जीरो का मान वन होता है। उसके बाद में जो क्वेश्चन यहाँ पर इस प्रकार से दिया है, यहाँ पर आपको वन अपॉन नाइन फैक्टोरियल के आधार पर इस प्रकार से क्वेश्चन दिया है, एक्स का मान बताना है। तो एक्स के मान के लिए आपको इस प्रकार से सॉल्व करना है। उसके बाद में यहाँ पर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड में N P N minus two sixty यहाँ पर एन का मान ज्ञात करना है, तो ये भी आपको सॉल्व करना है। उसके बाद में जो इसका मान निकलेगा वो फाइव आ जाएगा। फैक्टर्स ये बहुत बार पूछा जाता है, फैक्टर्स के अक्षरों से कितने क्रमचय बनाए जा सकते हैं। एक तो फैक्टर और वो जो बैटर आपको पूछा गया था वो भी वहाँ से भी जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर कंफ्यूज होना, जो क्वेश्चन है वो आपको इसी प्रकार से भी आ सकता है, दोनों शब्द आपको मिलते जुलते, जैसे परम्यूटेशन में भी पूछते हैं कितने बार आता है, तो वो भी आपको तैयार रखना है। तो इसमें जो अक्षरों की संख्या सबसे पहले वो काउंट कर लेंगे आप, तो यहाँ पर सेवन है, उसी आधार पर यहाँ पर सेवन पी सेवन आप लगा सकते हैं क्योंकि इतने अक्षर से, तो ये इस प्रकार से आपकी वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी। बस आपको यहाँ पे फैक्टोरियल को सॉल्व करते आना चाहिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो इसको सॉल्व कर लेंगे तो इस प्रकार से आपके मान आ जाएंगे। यहाँ पर आपको इस प्रकार से सॉल्व कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आगे आपको लेटर बॉक्स में कितने तरीके से डाले जा सकते हैं, तो इसका आंसर टेन हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर आपको दिए गए चार अंकों की बनाई जा सकने वाली संख्या, ये मैथमेटिक्स, ये अक्षर बहुत बार पूछा जाता है क्योंकि आपका मैथ्स का सब्जेक्ट है, तो मैथमेटिक्स मैक्सिमम टाइम पूछा जाता है कितने अक्षर है जिनके यहाँ पर आप बना सकते हैं, शब्दों की अभिष्ट संख्या। तो बस ग्यारह factorial upon two factorial, two factorial, two factorial, इनको सॉल्व कर लीजिए, बहुत सरल तरीके से आंसर आपका निकल जाएगा। फैक्टोरियल को सॉल्व करने का वही तरीका, जैसे कि टू फैक्टोरियल है तो इसको टू इंटू वन के रूप में आपको लिखना होता है। यदि थ्री फैक्टोरियल तो three into two into one हो जाएगा, और यदि फोर फैक्टोरियल है तो four into three into two into one हो जाएगा। बहुत आसान तरीका होता है फैक्टोरियल को सॉल्व करने का, क्योंकि क्रमचय है तो यहाँ से वही क्वेश्चन बनते हैं बहुत बार पूछे जाने वाले। तो ये क्वेश्चन का भी सॉल्यूशन हो जाएगा। उसके बाद एक थैले का है, यहाँ पर ताश के पत्ते के अनुसार भी एक सवाल आता है, हर बार पूछा जाता है। जैसे दो यहाँ पर लाल काली गेंद को हम देख रहे हैं, इस प्रकार से क्वेश्चन बनता है, तो सेम यहाँ पर आपको आते हैं, वो भी क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर इक्वेशन शब्द दिया है, इसके अक्षरों से कितने अर्थपूर्ण शब्द बनाए जा सकते हैं ये भी बताना है, तो ये भी आपको यहाँ पर दिया गया, इसको भी सॉल्व कर लेना है। अगले क्वेश्चन में भी यहाँ पर इस प्रकार से दिया गया है, ये आपको पूरे के पूरे सॉल्व करना है, बहुत महत्वपूर्ण है सारे के सारे। यहाँ पे इस प्रकार से आपको सॉल्व कर लेना है पूरे इलाहाबाद, जैसे इलाहाबाद शब्द की बात करें तो ये भी आपको दिया गया, ये भी आपको सॉल्व करना है। तो इस प्रकार से आप सॉल्व करते चलेंगे तो ये क्वेश्चन जो है, ये चैप्टर भी आपका फिनिश हो जाएगा। इसको भी आपको अच्छे से तैयारी करते हुए चलना है। साथ ही साथ वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, उनकी भी हेल्प करें। और साथ ही चैनल पे नए हो तो आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि सब विषयों के प्रश्न बैंक के सॉल्यूशन आपको इसी चैनल पर मिलेंगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको प्रश्न बैंक का सारा सॉल्यूशन मिल सके। तो इस प्रकार से आपको सॉल्व कर लेना है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर इसी प्रकार से आपको क्वेश्चन दिए गए हैं। इन्वॉल्यूट शब्द का पूछा गया है, इसमें अर्थपूर्ण या अर्थहीन शब्द भी पूछे गए हैं, तो इनका भी आप बना सकते हैं। यहाँ पे आपको पूरी पीडीएफ मिलने वाली है टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, पूरा सॉल्यूशन आप देख सकते हैं एक साथ, पूरे एक ही वीडियो में आपको पूरा सॉल्यूशन मिल रहा है।
पूरे चैप्टर्स का सॉल्यूशन मैं आपको देने वाली हूँ, इसलिए चैप्टर्स को आपको ध्यान से नोट करना है। यहाँ पे भी सॉल्यूशन सेम प्रकार से दिया गया है। यहाँ पर आपका पहले का मान पाँच, तेरह, उसके बाद यहाँ पर बड़ा होता है जो समांतर माध्य गुणोत्तर माध्य से बड़ा होता है। उसके बाद में यहाँ पर जो ए का मान होता है जी और एच के अनुसार इस प्रकार से होता है। उसके बाद में यहाँ पर अनुक्रम का जो है वो पांचवा पद दिया गया है, पांचवा पद होगा बताया। ए और बी का गुणोत्तर माध्य अंडर रूट ए बी होगा। यहाँ पर योगफल इस प्रकार से बताया गया है, दस पदों का योगफल ये भी आपको बताया गया है। उसके बाद में यहाँ पर समांतर श्रेणी का जो सर्वांतर होगा वो इस प्रकार से। अंतिम पद कितना है इसका, यहाँ पर माइनस ट्वेंटी फोर का नाइन है, जो आपको ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। प्रश्न नंबर दो है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ पर जो पहले का उत्तर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, L is equal to hundred. अंतिम पद को एल से दर्शाते हैं तो अंतिम पद एल इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, हंड्रेड। ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं दूसरे नंबर के प्रश्न की ओर। यहाँ पर आपको जो श्रेणी दी गई है गुणोत्तर श्रेणी में से किसी पद का उसके पहले वाले पद से जो अनुपात होता है उसे क्या कहते हैं, तो यहाँ पर आर जो है आर माना जाएगा, उसे आर कहते हैं। यहाँ पर सार्वंतर माइनस पाँच हो जाएगा, अंडर रूट ए भी हो जाएगा, गुणोत्तर माध्य। उसके बाद में जो समांतर श्रेणी का व्यापक पद है वो इस प्रकार से आपको निकाल लेना है, एल का मान मतलब, और इसका व्यापक पद भी ये ज्ञात कर लेना है। प्रश्न उत्तर यहाँ पर एक शब्द एक वाक्य में दिए गए हैं, इनको भी आपको अच्छे से लिख लेना है, बहुत अच्छे तरीके से नोट करना है। ये पूरा आपको इस प्रकार से मान ज्ञात कर लेना। तो ये पूरा इस प्रकार से आप सॉल्यूशन कर सकते हैं, बहुत अच्छे से आपको इनमें बस फॉर्मूले की ज़रूरत है, बहुत अच्छे से फॉर्मूले को अप्लाई करना है, इससे आप इनको आसानी से समझ सकते हो। तो ये पूरे फॉर्मूले आपको लगाते हुए चलना है। तो समांतर गुणोत्तर श्रेणी से ज़्यादातर क्वेश्चन पार्टी का नाम ही अध्याय का नाम, तो उस पर से ही बने गए हैं। तो ये पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए चलिए, अच्छे से आपको नोट करते हुए चलना है। सारे के सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, इनका सॉल्यूशन आप नोट करते हुए चलिए, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। आ, ये ग्यारहवीं गणित की जो है सारी पीडीएफ आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम पे, लेकिन इसके लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा। उस पर मैं सारी पीडीएफ शेयर कर दूंगी, इसलिए अपने फ्रेंड्स को बताइए कि आपको पीडीएफ कहाँ से मिलने वाली है, उनको अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें वीडियो को, ताकि वो भी सॉल्यूशन का फ़ायदा उठा सके, उनको भी सॉल्यूशन मिल सके। और साथ ही चैनल पर नए और आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये वो सारे क्वेश्चंस हैं जो आपको सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है सारे के सारे क्वेश्चन, इनको आपको सॉल्व करते हुए चलना है, सारे बहुत महत्वपूर्ण है। एक ही वीडियो में आपको सारा सॉल्यूशन प्रोवाइड हो रहा है, इसलिए वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले। और पीडीएफ के लिए तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर ले, जहाँ पर मैं आपको ये सारे एक सौ छियालीस पेज की जितनी भी पीडीएफ आपको दिख रही है वो मिल जाएंगी। तो बस इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा, इसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो अध्याय दस है सरल रेखा, यानी कि यहाँ पर आपको जो रेखा है क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ से चार अंक का एक बहुत बड़ा प्रश्न आने वाला है। तो जो चार अंक का प्रश्न आने वाला है ये सबसे ज्यादा मार्किंग है। तीन अंक का भी आ रहा है, तीन और चार अंक दोनों आ रहे हैं, मतलब यहाँ से वस्तुनिष्ठ नहीं आएंगे, बड़े बड़े प्रश्न ज्यादा आएंगे। तो तैयारी कीजिए यहाँ से बड़े प्रश्नों की। तो वो तैयारी करने करने के लिए आपको इस प्रकार से क्वेश्चंस को देखना होगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले जो क्वेश्चन पूछा गया आ, उस आधार पर यहाँ पर क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए कहा गया। तो फॉर्मूला यहाँ पर क्योंकि तीन और चार अंक के आएंगे तो यहाँ से आपको तीन चार अंक के ज़्यादा ट्राई करना है। तो देखिए ये तीन चार अंक के त्रिभुज का यहाँ आपको सबसे पहले जो क्षेत्रफल वाले फॉर्मूले वो याद रखना होगा। जैसे त्रिभुज के क्षेत्रफल की बात करें तो इस प्रकार से दिया गया है, तो ये आपको तैयार करना है। बिंदु के निर्देशांक मिलाने वाली रेखा के अनुपात भी यहाँ पर दिए गए, तो इसमें फॉर्मूला यूज होता है, ये जो फॉर्मूला यहाँ पर आप देख रहे हैं ये भी आपको तैयार करना है। आ, इस प्रकार से आपको तैयार कर लेना है। फिर समांतर रेखाओं के बीच की दूरी यहाँ पर आपको निकालने के लिए कही गई, तो ये भी निकाल सकते हैं, इस प्रकार से ज्ञात कर लेना है। तो ये पूरी आपको सॉल्यूशन करते हुए चलना है। यहाँ से तीन और चार अंक के ही क्वेश्चन बन रहा है, ऑब्जेक्टिव नहीं करना है आपको यहाँ से ट्राई, आपको सिर्फ तीन और चार अंक वाले प्रश्न ही जैसे यहाँ पर दिख रहे हैं, समीकरण जो बनाए गए हैं वज्रगुणन विधि से हल करने के लिए, इनको सॉल्व करने की कोशिश करें। बहुत बार पूछे जाते हैं, हर बार पूछे जाते हैं, ये ऐसे प्रश्न हैं जिनको तैयार करना बहुत जरूरी होता है। तो ये सारा सॉल्यूशन रेडी करना है। और बारहवां प्रश्न भी इसी प्रकार से दिया गया है, यहाँ पर देख लीजिए आपको पूरा सॉल्यूशन को रेडी करना है। चूँकि पीडीएफ बहुत बड़ी है तो इसको आपको आसानी से सॉल्व धीरे धीरे करना होगा, एकदम से सॉल्व नहीं हो पाएगी, पर इनको आपको लिख के नोट करके रखना है अच्छे से, या फिर आप इनको बार बार प्रैक्टिस कर सकते हैं, जितने बार चाहे उतने बार आपको प्रैक्टिस करना है, क्योंकि एग्जाम आते तक आपकी पूरी प्रिपरेशन हो जाना चाहिए। मैथमेटिक्स को बार बार आप जितने बार ट्राई करोगे उतने बार आपसे अच्छे से बनेगा। तो इसको ट्राई करते हुए चलिए, सारे क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। पीडीएफ की टेंशन नहीं लेना है, पीडीएफ मैंने पहले से भी शेयर की हुई है और साथ ही जल्द ही सारे विषयों की पीडीएफ भी आने वाली है। तो सबसे पहले टेलीग्राम ग्रुप तो ज्वाइन ही करना है। यहाँ पे शंकु परिच्छेद की बात करें चैप्टर नंबर इलेवन, तो ये आपको यहाँ पर जो ऑब्जेक्टिव वो देख लेते हैं। तो ऑब्जेक्टिव तो दो यहाँ से दिख रहे हैं आपको, और पाँच अंक का एक, मतलब सबसे बड़ा भी ये चैप्टर है जो यहाँ पर पाँच अंक और दो अंक के ऑब्जेक्टिव, तो ये ध्यान में रखना है। तो सात अंक टोटल हो रहे हैं, मतलब यहाँ पर पाँच अंक का सबसे बड़ा क्वेश्चन बनने वाला है, तो पाँच अंक के लिए तैयार हो जाइए। यहाँ पर आपको क्या करना होगा, ज़्यादातर यहाँ पर पाँच अंक पे फोकस करना होगा, क्योंकि दो अंक तो आपका ऑब्जेक्टिव है, तो वो तो आप यदि पाँच अंक की कोशिश कर लोगे, सारे फॉर्मूले याद कर लोगे, तो दो अंक के ऑटोमेटिकली ऑब्जेक्टिव में बन जाएंगे। तो वैसे क्वेश्चन पूछे गए थे कि यहाँ पर आंसर भी इस प्रकार से आपको दिए गए। तो ये सारे आपको करना है, बहुत अच्छे से ट्राई करना है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सब आपको ट्राई करना है। यहाँ पे दिए गए सारे के सारे क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण हैं, इनको सभी को अभी से तैयार करना शुरू कर दीजिए। पेपर में बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न यहीं से आने वाले हैं। यहाँ पे दिए गए इस प्रकार से आपको रिक्त स्थान, जैसे कि दीर्घवृत्त का जो समीकरण होता है x square upon a square plus y square upon b square is equal to one होता है। और यहाँ पे अतिपरवलय की बात करें तो उसमें समकोणिक अतिपरवलय कहते हैं, क्यों कहते हैं ये भी आपने देख लिया, यहाँ पे नोट करना है। एक शब्द एक वाक्य में उत्तर दीजिए भी आपको दिया गया, ये भी आपको देख लेना, इस प्रकार से दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, आगे भी आपको क्वेश्चन दिए गए, समकोणिक अतिपरवलय का समीकरण, नाभिकों के बीच की दूरी, ये सब दिया गया है। सबका सब सॉल्यूशन बहुत महत्वपूर्ण है, सारा आपको करके देखना है, सारे महत्वपूर्ण है। यहाँ पर जो बात करते हैं, यदि x square plus y square equal to ten x है, तो यहाँ पर जो वृत्त की जीवा भी दी गई है। वृत्त का समीकरण याद करना है, इसके लिए आपको व्यास, जिसका व्यास क्या है, यह जीवा है, तो इक्वेशन दी गई है, इसको आपको समझना है। चित्र भी दिया गया वृत्त की जीवा से आपको इसका मान निकालना।
तो उसका भी सॉल्यूशन आपको इस प्रकार से कर लेना है। ये आपका जो थर्ड नंबर क्वेश्चन है उसका सॉल्यूशन हो जाएगा। फोर्थ और फिफ्थ यहाँ पर आपको परवलय के भुज और कोटि के अनुसार क्वेश्चन दिए गए, इनको भी आपको अच्छे से बार बार कोशिश करना है, तैयारी करना है, इनको अच्छे से एकदम सॉल्यूशन करना है। जो दीर्घवृत्त का समीकरण होता है उसको भी आपको बहुत बार यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि मैक्सिमम टाइप का जो आंसर होगा बस आपको मैच करना है, इस प्रकार से आंसर आना चाहिए। क्योंकि जब मैंने बताया दीर्घवृत्त का समीकरण इसी प्रकार से होता है, x square plus a square upon plus y square upon b square is equal to one, ये आपका दीर्घवृत्त का समीकरण का हल इस प्रकार से आता है। इसको सॉल्व जरूर करें, बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। एक तो परवलय का समीकरण मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है। इस प्रकार से आपको तैयारी कर लेना है। ये बहुत सारे के सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, इनमें से क्वेश्चंस आने के बहुत ज़्यादा चांसेस है, इसलिए सारे जो क्वेश्चंस हैं इनको सभी को तैयार करें, कोई भी प्रश्न को छोड़े नहीं। अध्याय बारह आ चुका हमारा, जो कि त्रिविमीय ज्यामिति का है। तो यहाँ से दो अंक के सिर्फ दो प्रश्न आएंगे और पाँच अंक का एक प्रश्न, तो मतलब कि सात अंक आपको यहाँ पर टोटल आ रहा है। तो अंक की बात करें तो सात अंक की त्रिविमीय ज्यामिति होगी, तो ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, पर पाँच अंक है तो अब इसके ज़्यादातर इंपॉर्टेंट पाँच अंक के, मतलब यहाँ से ऑब्जेक्टिव नहीं बनेंगे तो यहाँ से ऑब्जेक्टिव की कोशिश ना करें, ज़्यादातर कोशिश क्या करें पाँच अंक वाले प्रश्न की। देखिए यहाँ पर इसलिए आपको क्या दिए, ऑब्जेक्टिव नहीं दिए, पाँच अंक के प्रश्न दिए। तो यहाँ से तैयारी कैसे करेंगे, दो अंक वाले प्रश्न की, या फोकस करें ज़्यादातर बड़े अंकों पर फोकस करें, जिससे क्या हो आपके एग्जाम में नंबर बहुत अच्छे से आ सके, इसलिए पाँच अंक वाले क्वेश्चन पे आपको ज़्यादा फोकस करना है। लंबवत दूरी के लिए सूत्र है, तो ये यूनिट तो बहुत सरल जाएंगे आपको, क्योंकि यहाँ पर जो फॉर्मूले है वो बहुत सरल बिंदु के निर्देशांक वाले हैं, तो आसानी से आपसे ज्ञात हो जाते हैं। और यहाँ पर वर्गमूल वगैरह निकालने वाले क्वेश्चन है, तो बहुत सरल तरीके से आप लंबवत दूरी का सूत्र लगा के बहुत आसानी से इसको ज्ञात कर सकते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चन दिए गए हैं, बिंदु के निर्देशांक है, उसके आधार पर यहाँ पर आपको पूरे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी इसी प्रकार से दिए गए हैं, बिंदुओं के मान ज्ञात करने के लिए यहाँ पर पूछे गए हैं। तो ये पूरे क्वेश्चन सॉल्व करना है, कोई भी क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है, सारे के सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, अच्छे से इसको देखें, अपने एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के लिए, तो इनको तैयारी अच्छे से करना है। तो अभी से इसकी तैयारी शुरू कर दीजिए, सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिए और साथ ही साथ टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। पीडीएफ की टेंशन बिल्कुल भी ना ले, वहाँ पर आपको डेफिनेटली पीडीएफ मिलेगी। और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ वीडियो को पहले सबसे पहले वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि पूरी एक सौ छियालीस पेज की पीडीएफ आपको मिलने वाली है बहुत जल्द। तो फटाफट पूरे सॉल्यूशंस को प्रिपेयर कर लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है सारे के सारे। तो ये सारे महत्वपूर्ण प्रश्न देख लीजिए, आपको बहुत ज़रूरी है, सारे काम आ सकते हैं। यहाँ पे पूरे क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पर जो अध्याय है सीमा और अवकलज, ये जो अध्याय है तेरहवें नंबर का अध्याय, यहाँ पे आपको दिए गए सही विकल्प, तो यहाँ पे लिमिट वाइज दिए गए, तो इसका सौ नंबर का उत्तर चार आएगा पहले का। जो साइन एक्स अपॉन एक्स इसका मान भी यहाँ पर आपको पूछा गया, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न नंबर दो का। जो प्रश्न नंबर दो का है वो यहाँ पर ब यानी कि एक नंबर का सही उत्तर हो जाएगा। Sine p x upon sine q x का भी मान दिया गया, इसका मान क्या होगा ये भी यहाँ पर लिखा गया। पी बाई क्यू होगा सौ नंबर का इसका सही उत्तर। जो प्रश्न नंबर चार है उसका भी इसी प्रकार से होगा, यहाँ पर d by d x है टेन एक्स, इसका मान यहाँ पर सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा।
इस प्रकार से निकाल लेना है। आ, बात करते हैं अगले प्रश्न की ओर, तो यहाँ पर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ये भी क्वेश्चन दिए गए तो इनको भी सॉल्व कर लेना है। उसके बाद में जो आंसर है यहाँ पर पूरे आप यहाँ पर फॉर्मूले पे ही बनते हैं, जैसे कि पूरे आपको अवकलन के डी बाई डी एक्स वाले सारे फॉर्मूले याद होना चाहिए, साइन एक्स कॉस एक्स का क्या होता है ये सारे आपको याद होना चाहिए, माइनस प्लस वाले भी तो बहुत बार पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर पूरे आपको उसी पे से संबंधित क्वेश्चन पूछेगा। लिमिट में भी आपको याद रखना है, जैसे ए की पावर वाले, लॉग वाले, ये फॉर्मूले बहुत बार पूछे जाते हैं। यहाँ पर बात करें, देखिए limit x tends to zero है, ई की power x minus one upon x, तो जी की पावर एक्स उसके फॉर्मूले आपको याद रखना है। यहाँ पर मान क्या आ जाएगा इसका वन। लॉग में भी ऐसे ही फॉर्मूले बनते हैं तो इनको भी तैयार रखना है। इसी प्रकार से लिमिट में भी नेक्स्ट क्वेश्चन ई की जगह पे आपको यहाँ पर क्या पूछा गया ए, तो लॉग ए आ जाएगा इसका आंसर, बहुत सरलता है, आसानी से लॉग ए आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर भी sine three x upon five x का मान पूछा, लेकिन लिमिट में तो थ्री बाई फाइव आ जाएगा बहुत आसानी से। आ, उसके बाद अवकलन यहाँ पर पूछे गए, अवकलन गुणांक पूछे गए, ये सभी दो अंक और चार अंक वाले प्रश्न हैं, इनको नोट करते हुए चलिए, सारे के सारे महत्वपूर्ण प्रश्न है। फिर उसके बाद यहाँ पर अवकलज ज्ञात करने के लिए दिया गया, इसी प्रकार से आपको सॉल्व करते हुए चलना है, पूरे क्वेश्चंस को अच्छे से नोट करें, सारा सॉल्यूशंस यहाँ पर मिल जाएगा, सॉल्यूशन की टेंशन नहीं लेना है। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो और आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। पूरी 140 पेज की पीडीएफ आपको मिलने वाली है, इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। और साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, ये पूरा सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। देखिए क्वेश्चंस पूरे दिए गए हैं, अच्छे से नोट करना है। यहाँ पे सारे क्वेश्चंस को हम देख लेते हैं। तो देखिए जो लिमिट सीमा उसके अनुसार मान दिए गए हैं, साइन कॉस थीटा वाले तो ज़्यादातर आपको बनते ही, लेकिन यहाँ से जैसा मैंने बताया अवकलन गुणांक, सबसे पहले आपको अवकल के सारे अवकलज के फॉर्मूले पता होना चाहिए। तो अवकलन तो बहुत सरल जाता है, यहाँ पे इसको आपको बस सॉल्व करना है और थोड़े से फॉर्मूले लगाना है। आ, कुछ क्वेश्चन नहीं बनते तो उनको आपको बार बार ट्राई करना है, कोशिश करना है तो आपसे बन जाएंगे। तो इसलिए इनको ट्राई करते रहिए, सॉल्यूशंस की अच्छे से आपको बार बार ट्राई करना है, जिससे कि क्या आपको सॉल्यूशन बन जाए। सबसे पहले क्या करें, डी बाई डी एक्स वाले सारे फॉर्मूले क्लियर करने की कोशिश करें। इससे क्या होगा, आपको जो सॉल्यूशन है वो धीरे धीरे आने लगेगा, क्योंकि आप जब डी बाई डी एक्स वाले फॉर्मूले को बार बार हल करने की कोशिश करोगे तो बन जाएंगे आपसे और बहुत जल्द उसका सॉल्यूशन हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारी यूनिट खत्म हो जाती है। जो अध्याय पंद्रह है सांख्यिकी, यहाँ पर आपका अध्याय पंद्रह पूछा गया। तो ये जो आपका अध्याय फिफ्टीन है, यहाँ से आपके देखिए यहाँ पर जो कुल आठ अंक के प्रश्न हो रहे हैं, लेकिन पाँच अंक का मिनिमम आपको पूछा जा रहा है। ऑब्जेक्टिव भी आ रहा है, लेकिन सिर्फ एक ऑब्जेक्टिव आएगा और दो अंक वाला एक, तो यहाँ से भी ऑब्जेक्टिव उतनी ज़्यादा आपको इंपॉर्टेंट नहीं है, पर बहुविकल्पी एक अंक का है तो उसके लिए भी आपको तैयारी करना है, लेकिन मैक्सिमम पॉइंट फोकस आप पे पाँच अंक पे होना चाहिए। और साथ ही आप यदि एक्सप्लेनेशन चाहते हैं कोई भी चैप्टर कोई भी नोट का, तो कमेंट करें, आपको सारे जो एक्सप्लेनेशन है, कोई भी आपको डाउट है तो मिल जाएगी उसकी वीडियो भी आपको। तो सबसे पहले आपको कमेंट करना है, कहीं पर भी डाउट हो तो ये आप पूछ सकते हैं। ये सारे सॉल्यूशंस आपको मिल रहा है यहाँ पर, पूरा का पूरा पीडीएफ में मिल जाएगा। बस पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है, वहाँ मैं आसानी से आपको सारे विषय की पीडीएफ शेयर कर दूंगी, ताकि आप सारा सॉल्यूशन लिख सके, आपको एग्जाम में सारा काम आ सके।
तो ये देखिए सामान्य पद, ये जो चैप्टर है डिफिकल्ट जाता है कई बार, क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चंस होते हैं वो थोड़े घुमा फिरा के पूछे जाते हैं। फॉर्मूला वही होता है, पर क्वेश्चंस का पूछने का तरीका बहुत चेंज होता है, बहुत यूनिक होता है। हर बार न्यू तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे आंकड़े दे दिए जाए या फिर उसका फॉर्मूले लगाने, बहुलक निकालने के लिए दिया जाए, माध्य विचलन ज्ञात करने जाए, पूरा आपको यहाँ पर इस प्रकार से बता दिया जाता है। तो ये यूनिट भी आपको तैयार करना है, ये अध्याय भी तैयार करना है। इससे पाँच नंबर क्वेश्चन जो वो ज़्यादातर आपको इसी प्रकार से आएगा। यहाँ पर दिख रहा है जो अब अध्याय सोलह है, लास्ट अध्याय हमारा, इससे आपके जो चैप्टर हम देख रहे हैं शुरू से लेकर लास्ट तक के पूरे कंप्लीट हो जाएंगे। तो कुल दस अंक के यहाँ पर बनने वाले प्रश्न, पाँच अंक का एक है और एक अंक वाला एक है, तो ये तैयार करना है। इस प्रकार से आपका तैयार हो जाएगा। यहाँ पर आपको ऑब्जेक्टिव भी दिए गए हैं, रिक्त स्थान भी दिए गए हैं, पूरे उत्तर दिए, एक शब्द एक वाक्य में भी उत्तर दिए गए हैं। तो ये आपको तैयार करना है। पूरे परिणाम की संख्या, प्रायिकता, पाँच सौ फेंकने, सिक्के उछालने वाली पूरी संख्याएं दी गई हैं। इस प्रकार से आपको पूरा क्वेश्चन का सॉल्यूशन तय कर लेना और साथ ही अच्छे से आपको कॉपी में नोट कर लेना। पूरा सॉल्यूशन यहाँ पर आपको दिख जाएगा। इस प्रकार से पूरा सॉल्यूशन आप नोट कर सकते हैं, बहुत अच्छे तरीके से आपको नोट करना है। ये प्रायिकता का सॉल्यूशन हम देख रहे हैं। इसी प्रकार से हमने सारे जो पूरी यूनिट चैप्टर्स के देख लिए सॉल्यूशन पूर्व में सारे विषयों के, और साथ ही जल्दी अपलोड होंगे, सारे विषयों की भी जल्दी अपलोड होंगे, इसलिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पूरे विषयों की जल्दी आने वाली है सभी की साथ में पीडीएफ, और साथ ही मैं आपको पूरे विषयों के सॉल्यूशन भी जल्द से जल्द प्रोवाइड करूँगी, इसलिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इस प्रकार से यहाँ पर सारी आपको पीडीएफ भी मिलने वाली है, लेकिन टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। ये थैले वाले सारे क्वेश्चन है, सफ़ेद रंग जो हमने क्रमचय संचय में देखे, सेम इसी प्रकार से यहाँ पर भी बनते हैं क्वेश्चन, ये दिए गए हैं आपको पूरे क्वेश्चन। तो यहाँ पर ये पूरी सॉल्यूशन हमारा कंप्लीट होता है। तो ये जो चैप्टर वन का था ये मैं बता चुकी हूँ, लेकिन यदि आपने नोट नहीं करा, आप पूरा एक ही वीडियो में चाहते हैं तो ये चैप्टर वन के भी सॉल्यूशन है, इनको भी नोट कर सकते हैं। इसके भी क्वेश्चंस मैंने प्रोवाइड कर दिए हैं। तो ये देखिए ये पूरे क्वेश्चन है, यहाँ पर आप इसको नोट कर सकते हैं। पूरे मैंने पहले सबसे पहले चैप्टर वन ही दिया था, तो चैप्टर वन बहुत से बच्चों ने नोट कर लिया है, तो आप इसको मैच कर सकते हैं। पूरा जो आंसर है आपके करेक्ट है। यहाँ पर आपको इस प्रकार से सॉल्यूशन दिए गए, तो ये पूरे सॉल्यूशन आपको नोट कर लेना है, बहुत अच्छे तरीके से आपको दिए गए। आ, सारा सॉल्यूशन यहाँ पर है। जो यूनिट वन है और थ्री का हमने नहीं देखा, तो ये थ्री के आपको ऑब्जेक्टिव यहाँ पर दिए गए हैं। पूरे चैप्टर्स हैं, मैंने कंप्लीट कर दिया, आप इसके लिए बिल्कुल टेंशन ना ले, पीडीएफ मिल जाएगी, बहुत जल्द मिल जाएगी, इसके लिए टेंशन नहीं लेना। पर नो, इनको अच्छे से नोट करना, कहीं डाउट है तो आप कमेंट करें, मैं डाउट को भी एक्सप्लेनेशन दे दूंगी, आपको कोई टेंशन नहीं लेना। कोई भी टॉपिक पर डाउट है तो कमेंट कीजिए। यदि आप इसका एक्सप्लेनेशन वीडियो भी चाहते हैं या सिर्फ आप पीडीएफ से पढ़ सकते हैं तो अच्छी बात है, इसको भी आपको कंटिन्यू करना है। ये जो चैप्टर थ्री है इसके पूरा सॉल्यूशन यहाँ पर आपको मिल जाएगा, ये आपको नोट करना है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है सारे के सारे। यहाँ पर आपको मैक्सिमम बीस प्रश्न पूछे गए, बीस से सत्ताईस प्रश्न पूछे गए। जो त्रिकोणमिति वाले हैं तो बहुत सरल क्वेश्चन है, ज़्यादा टफ नहीं है, पर कुछ कुछ क्वेश्चन टफ है तो इनको बार बार ट्राई करना होगा। जैसा मैंने बताया, जितनी बार आप ट्राई करोगे उतनी बार आपसे ये बनेगी। तो इस प्रकार से ये सारा सॉल्यूशंस की पीडीएफ आज हमने देखी मैथ्स की कक्षा ग्यारहवीं की। और इसी प्रकार से सभी विषयों के सॉल्यूशंस के लिए एक साथ पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा। और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और साथ ही चैनल पर नया हो तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी विषयों की पीडीएफ मिलने वाली है। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ ही साथ टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.